पिछले वीडियो में मैंने पांच बेस्ट फोन बताए थे पंद्रह हजार के नीचे आने वाले, लेकिन उस लिस्ट में ऐसा था कि भाई सारे 5G फोन नहीं थे, कुछ 4G भी थे, मतलब वो ऑलराउंडर टाइप के फोन थे। लेकिन इस वीडियो में आपको चार फोन बताऊंगा जो कि 5G को ज्यादा टारगेट करेंगे, क्योंकि कुछ ऐसे भी लोग हैं भाई जिनको एक बेस्ट 5G फोन चाहिए पंद्रह हजार के नीचे, कि भाई जब भी फ्यूचर में 5G आए तब हम 5G को यूज कर सके और उस टाइम पे हमें बेटर कनेक्शन मिले, ऐसा कोई 5G फोन बताओ पंद्रह हजार के नीचे। तो चार फोन बताऊंगा पंद्रह हजार के नीचे आने वाले, जिनमें आपको बारह 5G bands मिलते हैं। मतलब 5G को लेकर कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी, जब भी 5G आए कभी भी आए आप आराम से यूज कर सकते हो। सबसे पहला फोन है मोटो जी सिक्सटी टू, जिसमें सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस का एक एलसीडी डिस्प्ले मिलता है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज का Refresh Rate है, स्नैपड्रैगन का सिक्स नाइंटी फाइव प्रोसेसर मिलता है और यूएफएस टू पॉइंट टू की फास्ट स्टोरेज दी गई है। अब परफॉर्मेंस की बात करें तो इसमें आप मीडियम सेटिंग में अच्छी गेमिंग कर सकते हो, आपके डेली यूज में कोई दिक्कत नहीं आती। एंड्रॉइड ट्वेल्व मिलता है और सबसे मेन हाईलाइट बारह 5G bands मिलते हैं। तो भाई जब भी 5G आए आप 5G use करने के लिए हमेशा रेडी रहोगे बारह बैंड्स के साथ। फोन के बैक साइड में 50 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा सेटअप मिलता है, जिससे टेन एटी पी सिक्सटी एफपीएस में शूट कर सकते हो। सोलह मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है, पांच हजार एमएएच की बैटरी, ट्वेंटी वॉट का चार्जर मिलता है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर है। और प्राइस की बात करें तो six GB plus one twenty eight GB variant वैसे तो सोलह हजार का मिलता है, लेकिन कार्ड ऑफर में आपको पंद्रह हजार का मिल जाएगा। भाई सैमसंग फैंस के लिए भी एक फोन है लिस्ट में। दूसरा फोन है सैमसंग एफ ट्वेंटी थ्री, जिसमें सिक्स पॉइंट सिक्स इंच का एक टीएफटी डिस्प्ले मिलता है। ये सैमसंग की यही दिक्कत है, जिस फोन में AMOLED Display देते हैं उसमें एचडी प्लस रिजोल्यूशन होता है और जिसमें एफएचडी प्लस रिजोल्यूशन होता है उसमें होता है टीएफटी डिस्प्ले। अब एक अच्छी बात यह कि वन ट्वेंटी हर्ट्ज का Refresh Rate दिया है, स्नैपड्रैगन का सेवन फिफ्टी जी प्रोसेसर मिलता है, एंड्रॉइड ट्वेल्व मिल जाएगा और बारह 5G bands यहां पर भी मिलते हैं। परफॉर्मेंस की बात करें तो मीडियम सेटिंग में अच्छी गेमिंग हो जाएगी, आपके डेली यूज में कोई दिक्कत नहीं आती। फिफ्टी मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा सेटअप जिससे फोर के थर्टी एफपीएस में रिकॉर्ड कर सकते हो। शायद ही कोई फोन होगा पंद्रह हजार के नीचे जो आपको फोर के रिकॉर्डिंग ऑफर करता हो। और यहां पर आपको सेल्फी कैमरा मिलता है आठ मेगापिक्सल का, अपने मुकड़े की मस्त मुकड़े की सेल्फी वगैरह लेने के लिए। पांच हजार एमएएच की बैटरी, 25 वॉट के चार्जिंग को फोन सपोर्ट करता है, लेकिन चार्जर बॉक्स में नहीं है, आपको अलग से परचेज करना पड़ेगा। भाई यही चीज सैमसंग की पसंद नहीं आती है, फ्लैगशिप वाले फीचर मिड रेंज में नहीं लेकर आएंगे, लेकिन जो फ्लैगशिप में चार्जर वगैरह हटा रहे वो चीज मिड रेंज में जरूर लेकर आएंगे ये लोग। तो खैर प्राइस की बात करते हैं, four GB plus one twenty eight GB variant आपको पंद्रह हजार रुपए का मिल जाता है, तो सैमसंग फैंस इसको कंसिडर कर सकते हैं। भाई जब भी बीस हजार के नीचे एक 5G फोन की बात आती है, मोटोरोला हमेशा आगे रहता है। जैसे कि इस लिस्ट में दो फोन है मोटोरोला के और दूसरा फोन है मोटो जी फिफ्टी वन, जिसमें हमें सिक्स पॉइंट एट इंचेस का एक एलसीडी डिस्प्ले मिलता है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज का Refresh Rate है, स्नैपड्रैगन का फोर एटी प्लस प्रोसेसर मिलता है, जो कि एक मिड रेंज में काफी सही प्रोसेसर है, आठ एन एम का है, जिसमें आप मीडियम सेटिंग में अच्छी गेमिंग कर पाओगे, थोड़े बहुत हेवी टास्क हो जाएंगे, गर्लफ्रेंड से चैटिंग वगैरह कर सकते हो।
यहाँ पर आपको 12 Bands मिल जाते हैं, एंड्रॉइड 11 मिलता है, एंड्रॉइड 12 का अपडेट भी मिल जाएगा और मोटो के फोन में जो near to stock Android experience मिलता है वो चीज भी यहाँ पर ऐड की है मोटोरोला ने। तो यहाँ पर भी सेम 50 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया है, 1080p 60 FPS में रिकॉर्ड कर सकते हो, 13 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है, 5000 mAh की बैटरी, 20 वॉट का चार्जर मिलता है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर है और प्राइस की बात करें तो four GB plus sixty four GB variant आपको तेरह हजार रुपए का मिल जाता है। लास्ट बट नॉट लिस्ट, अपने लिस्ट का जो लास्ट फोन है वो मेरा पर्सनल फेवरेट है। अगर हम ब्रांड वैल्यू को थोड़ा सा साइड में रखें तो ये फोन है Infinix Note 12 5G phone, जिसमें 6.7 इंचेस का एक बड़ा डिस्प्ले मिलता है और ये बड़ा होने के साथ साथ मतलब <laughs> डिस्प्ले बड़ा होने के साथ साथ एक AMOLED पैनल है जो कि बहुत बढ़िया बात है। अब इस डिस्प्ले में दो कमियां हैं, सबसे पहले कि भाई नॉच डिस्प्ले मिलता है, दूसरी कमी यहां पर आपको 90 हर्ट्ज या फिर 120 हर्ट्ज का Refresh Rate नहीं मिलता, स्टैंडर्ड 60 हर्ट्ज का ही Refresh Rate दिया है। लेकिन परफॉर्मेंस पार्ट की बात करें तो डायमेंसिटी का 810 प्रोसेसर है जिसमें आप मीडियम सेटिंग में अच्छी गेमिंग कर सकते हो, आपके हेवी टास्क डेली यूज वहां पर दिक्कत नहीं आती। L P D R four X RAM है, लेकिन E M M C five point one की स्टोरेज मिलती है, यहाँ पर U F S two point two की तो होनी चाहिए थी। और बाकी सारी चीजें काफी अच्छी है। एंड्रॉइड 12 मिलता है आपको, 12 5G Bands मिलते हैं, 5G के लिए काफी सही फोन है। फोन के बैक साइड में तीन कैमरा है, 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा जिससे 2K में वीडियो शूट कर सकते हो, 4K से नीचे रहता है, 1080p से ऊपर। 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है, 5000 mAh की बैटरी, 33 वॉट का चार्जर मिलता है, दोनों सही है। साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर है। और प्राइस की बात करें तो four GB plus sixty four GB variant आपको चौदह हजार यानी फोर्टीन थाउजेंड का मिल जाता है। तो ये थे वो चार बेस्ट 5G phone जो पंद्रह हजार के नीचे मुझे काफी ज्यादा सही लगे। जिनको पंद्रह हजार के नीचे 5G phone चाहिए, भाई फ्यूचर में 5G आए तो मुझे 5G यूज करना है, तो 5G के लिए ये चार बहुत ही सही है पंद्रह हजार के नीचे। अब इनमें से जो भी आपको पसंद आ रहा है आप डेफिनेटली परचेज कर सकते हो। वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। मिलेंगे नेक्स्ट वाले वीडियो में।